के साथ बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। यूपी विधानसभा चुनावों से ठीक पहले सपा सुप्रीमो और अखिलेश यादव और आज़ाद समाज पार्टी के अध्यक्ष चंद्रशेखर के बीच तलखियाँ सामने खुलकर आ गई हैं। आपको बता दें कि चंद्रशेखर ने कहा है कि आज मैं डर गया तो कल को, कोई भी युवा हिम्मत नहीं कर पाएगा। ये सारे नेता सत्ता के भूखे हैं, हमारे साथ छल हुआ है और हम राजनीति को समझ नहीं पाएँगे। लोग हंस रहे होंगे कि उन लोगों ने चंद्रशेखर को बेवकूफ़ बना दिया, लेकिन हमारा लक्ष्य सत्ता नहीं, सामाजिक परिवर्तन नहीं था। आज़ाद समाज पार्टी और भीम आर्मी के लाखों कार्यकर्ताओं ने विपक्ष में, विपक्ष की भूमिका निभाई है। कांग्रेस से गठबंधन के सवाल पर चंद्रशेखर ने कहा है कि शाम तक वह चौंकाने वाली खबर सुना सकते हैं। चंद्रशेखर ने भारतीय समाज पार्टी के उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है। साथ ही यह भी कहा है कि अगर पार्टी ने तय किया तो यह गोरखपुर से चुनाव लड़ेंगे। चंद्रशेखर आज़ाद ने अखिलेश यादव पर भी आरोप लगाया है, कहा है कि उनको पहले 25 सीट का वादा किया गया था। चंद्रशेखर बोले कि उन्हें विधान, विधायक और मंत्री पद का ऑफ़र भी मिला था, जिसे उन्होंने नकार दिया। भीम आर्मी के मुखिया बोले कि अगर सपा उनको 100 सीट भी दे देगी तो भी वह अब उनके साथ नहीं खड़े होंगे। चंद्रशेखर ने कहा है कि वह बीजेपी को रोकने के लिए चुनाव के बाद भी पार्टियों की मदद करते रहेंगे। बताया गया है कि आज़ाद समाज पार्टी के ने मायावती से भी गठबंधन की कोशिश की थी, लेकिन उधर से भी कोई जवाब नहीं आया। इशारों इशारों में अखिलेश यादव पर हमला बोलकर यूपी चुनाव के लिए चंद्रशेखर सपा प्रमुख अखिलेश यादव से दो बार मिल चुके हैं। दोनों के बीच गठबंधन पर बात भी हुई, लेकिन बाद में बात नहीं बनी। चंद्रशेखर ने आरोप लगाया है कि अखिलेश को दलित वोट चाहिए चाहिए, लेकिन दलित नेता नहीं चाहिए। अखिलेश ने कहा था कि गठबंधन में भीम आर्मी को दो सीटें दी जा रही थी। इस पर चंद्रशेखर राज़ी भी हो गए थे, लेकिन फिर उनके पास किसी किसी का फ़ोन आया और जिसके बाद वह पलट गए। अखिलेश ने इसे साजिश बताया था। सुबह सपा अध्यक्ष ओपी राजभर का बयान भी आया था। उन्होंने कहा था कि वह चंद्रशेखर को कहीं नहीं जाने देंगे और सीट बंटवारे पर अखिलेश से बात करेंगे। उन्होंने यह भी कहा था कि ज़रूरत पड़ी तो वह चंद्रशेखर को अपने कोटे से सीट देंगे। बता दें कि यूपी चुनाव के लिए सपा के सुहेल देव, भारतीय समाज पार्टी, राष्ट्रीय राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी जन।